अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है ठीक होंगे आप सब, मैं भी ठीक हूँ। एक नई सुबह, एक नई शाम अमेरिका से ये मेरा थर्ड डे है और जिन दिनों में मैं यहाँ पे आई हूँ वहाँ पे तब क्रिसमस टाइम था और I was standing outside of Dunkin तो सोचा कि क्यों ना मैं एक छोटा सा क्लिप बनाऊँ और आप लोगों को दिखाऊँ कि कितनी खूबसूरत जगह हैं यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए, बहुत कुछ है। और इन आहिस्ता आहिस्ता आपको मैं मैसेज भी लेके जाऊँगी, डिफरेंट आउटलेट्स दिखाऊँगी कि यहाँ के लोगों का लाइफस्टाइल कैसा है और यहाँ के लोग क्या करते हैं। ये छोटा सा क्लिप था मेरे किचन का तो मैंने कहा ये भी ऐड कर दूँ। और आप लोग मुझे बताएं, जो लोग मुझे यहाँ से देख रहे हैं वो काइंडली मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताया करें कि यहाँ से क्या चीज़ें मिलती हैं और क्या क्या चीज़ें कहाँ पे सस्ती हैं इस हिसाब से। और ये मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि मैंने यहाँ पे आके फ़र्स्ट टाइम कुकिंग की थी और जिसमें चिकन था, दाल थी और डिफरेंट चीज़ें मैंने बनाई थी। और काइंडली मुझे ये भी बताइएगा कि बहुत से लोग क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं कि मैं अमेरिका कैसे आई और यूएस आना मुश्किल है लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं है जितना बनाया हुआ। और ये क्रिसमस ट्री है और बड़ी खूबसूरत क्रिसमस ट्रीज़ बनाए हुए थे हर जगह पे डिफरेंट डिफरेंट। और ये लॉबी है नीचे और यहाँ पे आप डिफरेंट गेम्स खेल सकते हो। और ऐसे ही मेरा दिल गया, मैंने कहा चलो जी रैंडम ही वीडियो बनाते हैं, इसको ऐड करती हूँ। और बड़ा प्यारा लग रहा था, दिल कर रहा था एक बॉल उठा लूँ ऊपर से, लेकिन एवं कुट पड़ जाती तो अच्छा होता। और यहाँ पे मैं आपको एक स्वीट सा जेस्चर दिखाना चाहती हूँ। मैं मेरे पास डंकिन था तो मैं वहाँ पे गई कॉफ़ी लेने के लिए, तो वहाँ पे मुझे एक इंडियन मिली, उसने मुझे बोला कि आ, मैंने जस्ट कॉफ़ी बाय करनी थी तो उसने बोला आप साथ कुछ लोगे? मैंने कहा नहीं thank you. तो उसने मुझे ना साथ ये तीन डोनट्स फ्री दे दिए, सो स्वीट ऑफ हर। और कहती आप ये ले जाओ, यहाँ पे आ, मतलब लोग जो है ना वो वैसे भी मतलब इनका रूल है कि रात को अगर कुछ नहीं सेल हुआ तो वो आ, फेंक देते हैं, तो कहती बहुत बुरा लगता है तो आ, ले लो। मैंने कहा ठीक है, मज़े हो गए मेरे। और एक खूबसूरत सी शाम दिखा रही हूँ आप लोगों को अमेरिका की, बड़ा प्यारा व्यू है। स्नो इस टाइम बिल्कुल ख़त्म है और ठंड बहुत ज़्यादा है। और ये पहला पहली दफ़ा है कि यहाँ पे ना मतलब इतनी स्नो नहीं पड़ रही, हालांकि बहुत ज़्यादा स्नो पड़ती है। और क्योंकि मैंने दुआ की थी, मैंने कहा था कि इस दफ़ा ना थोड़ी कम ही स्नो <laughs> बस मेरी दुआएं कबूल हो रही हैं। और आप लोग काइंडली मुझे बताना जो जो मुझे अमेरिका से देख रहे हैं कि कौन कौन सी जगह है, कहाँ से मतलब डिफरेंट ग्रॉसरी हम कर सकते हैं और रीज़नेबल प्राइसेस मुझे बताएं, क्योंकि मुझे अभी यहाँ का इतना आइडिया नहीं है, बहुत सी चीज़ें मैं बहुत महंगी बाय कर रही हूँ। तो होप सो आप लोग मुझे ज़रूर गाइड करोगे।
इसके अलावा मैंने एक वीडियो बनानी है कि इमिग्रेशन के क्या क्या क्वेश्चंस हुए हैं मेरे साथ। उन्होंने जब मैं अमेरिका आ रही थी तो बहुत डर रही थी कि पता नहीं पूरा मतलब वो जो सफ़र था ना मेरा वो इसी तरह था कि पता नहीं कौन से क्वेश्चंस होंगे, क्या पूछेंगे वो मेरे से, क्या मुझे उनके जवाब आएंगे भी, मतलब इसी तरह सफ़र है। इसलिए मैं बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं बना पाई। लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि इमिग्रेशन टाइम पे उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ मेरे से तीन क्वेश्चन पूछे थे और वो क्वेश्चन कुछ इस तरह मैंने कहा कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। छोटे छोटे क्लिप्स आएंगे, डिफरेंट क्लिप्स में मैं आप लोगों को शेयर करूंगी। अगर आप लोगों को एक फुल वीडियो चाहिए उसके ऊपर तो कमेंट डाउन, तो मैं उसके ऊपर फुल वीडियो बनाऊंगी कि मैं किस तरह अमेरिका आई हूँ और क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए एक स्टूडेंट को, और बी वन वीज़ा पे कोई आना चाहता है, कोई फैमिली वीज़ा पे आना चाहता है, विज़िट वीज़ा पे, I will guide. और ये मेरे पास ही है, घर के पास ही है वेस्टर्न बीफ। यहाँ पे मैं ग्रॉसरी करने आई थी और छोटे छोटे क्लिप्स बनाए हैं, आप लोगों को दिखा रही हूँ। यहाँ पे चीज़ें बहुत महंगी हैं, मेरी सोच से ज़्यादा महंगी हैं। जो फर्स्ट टाइम आता है, जिनको आइडिया नहीं होता, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। जब आप यहाँ पे कुछ आ, आ, मतलब अर्न करने लग जाते हो, जॉब पे लग जाते हो, फिर आपको इतना मुश्किल नहीं नज़र आता। और यहाँ पे पिज़्ज़ा नहीं मिलता, सबसे बुरी बात, हलाल फूड बहुत कम है। और जब भी जाती हूँ मैं तरस जाती हूँ चीज़ों को देख के, वो काश मैं खा सकती, लेकिन मैं नहीं खा सकती। यहाँ पे चीज़ें काफ़ी एक्सपेंसिव हैं, रेट्स इनके ज़्यादा है। जिस तरह हम कोरिएंडर धनिया जो है वो पाकिस्तान में हम लोगों को फ्री मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे कितने के one dollar, one and half dollar, मतलब सब्जियाँ नहीं हैं यहाँ पे। और सब्जियाँ मैं मतलब ये कितनी ग्रीनरी पड़ी हुई है, और ये वो चीज़ें हैं जो हम मतलब डेली इनटेक नहीं कर सकते। फ़िश का काउंटर है वो वाला, और वाओ चीज़ें मुझे अभी तक पता नहीं चल रहा। ये वेस्टर्न बीफ था तो मुझे नहीं आइडिया हो रहा ना कि वो कहाँ पे हैं चीज़ें जहाँ से मैं ग्रॉसरी कर सकूँ। मुझे काइंडली ज़रूर बताएं कि मैं ग्रॉसरी कहाँ से वेजिटेबल्स की कर सकूँ, क्योंकि वेजिटेबल्स मुझे नहीं नज़र आ रही। सिर्फ कैप्सिकम थी, वो एक दिन हमने बना ली है, लेकिन अब कुछ भी नहीं मिल रहा। यहाँ पे कोक, ड्रिंक्स सब कुछ महंगा है। जो लोग कहते हैं कि बहुत सस्ता है, अभी तक तो मुझे कुछ भी नहीं सस्ता नज़र आया, और डील्स वगैरह भी नहीं है। और पता नहीं, लेट्स होप कि मुझे आ, कुछ अच्छा पता चल जाए ताकि मैं आप लोगों से भी शेयर करूँ जो आ रहे हैं पाकिस्तान से, ताकि उनको आइडिया हो जाए कि क्या चीज़ कहाँ पे पड़ी हुई है। यहाँ पे कोक बहुत महंगी है, और ये जो कैन है ये मैंने किसी और जगह पे देखे थे, फाइव डॉलर्स के थे, ये सेवन डॉलर्स के दे रहे हैं। और चिप्स वगैरह की प्राइसेस भी काफ़ी ज़्यादा ही हैं, महंगे हैं, लेकिन कोई नहीं, हिसाब लग जाता है। यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट बात ये।